नमस्कार, मैं हूं anil singhvi और जी मीडिया पर हम आज आपके लिए लेकर आए हैं एक स्पेशल, स्पेशल नहीं, वाकई में बहुत बड़ा और बहुत ही special investigation. जी हां, ऑपरेशन मार्केट माफिया और ऑपरेशन हफ्ता वसूली के बाद Zee Business की तरफ से ये तीसरा बड़ा ऑपरेशन है और इस ऑपरेशन का नाम हमने दिया है operation Demat daka. यकीन मानिए, ये इतना बड़ा और इतना खतरनाक है कि आप सिर्फ इसे सुनकर डर जाएंगे, लेकिन हमारा मकसद आपको डराना नहीं है, बल्कि आपको सावधान करना है, क्योंकि हमारे पास कई सारे ऐसे इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स के फ़ोन आ रहे थे और सबकी एक शिकायत थी, लगभग एक जैसी शिकायत, और शिकायत ये थी कि किसी न किसी तरीके से उनका अकाउंट हैक कर लिया गया है और उनकी मर्जी के खिलाफ उनके अकाउंट में सौदे हो रहे हैं, उनके Demat अकाउंट से शेयर निकल रहे हैं, उनके ट्रेडिंग अकाउंट में अनऑथराइज्ड ट्रेड हो रहे हैं। लेकिन जब हमने इस मामले की गहराई में गए और देखा तो डीमेट अकाउंट्स में हो रही इस सेंधमारी के खुलासे सामने आए। आगे हम इस तरह के मामले को परत दर परत आपके सामने रखेंगे और वो हर बात आपको बताएंगे कि किस तरह से आपका डीमेट खाता हैकर्स के निशाने पर है, हैकर्स की मॉडस ऑपरेंडी क्या है, किस तरह से वो पूरे आपके Demat अकाउंट को अपने कब्जे में लेते हैं और आपकी कौन सी वो लापरवाही हो सकती है जो आपके Demat अकाउंट में हैकर्स को एंट्री करने का रास्ता दे देती है। और साथ ही आगे हम आपको हैकर्स के शिकार हुए कुछ लोगों की आप बीती भी सुनाएंगे। यकीन मानिए, अब यहां से अगला एक घंटा आपके जीवन का बेहद अहम हिस्सा होने जा रहा है। हम आगे बढ़ें इससे पहले एक सबसे बड़ी बात, और वह बात जो हमने इस पड़ताल के दौरान महसूस की है, जिससे आपसे, जिसे आपको साझा करना हम बहुत ज़रूरी समझते हैं। हमारी इन्वेस्टिगेशन में इस बात का खुलासा हुआ है कि आप चाहे कितने भी पढ़े लिखे हों, आप चाहे कितने भी होशियार हो और आप चाहे कितने भी समझदार हों, लेकिन शेयर मार्केट के ये लुटेरे आपसे दो कदम आगे हैं। जी हाँ, पहली कहानी एक रिटायर्ड सरकारी अधिकारी की, जिसे बैंकिंग से लेकर सेबी और शेयर बाजार के सभी नियमों, गतिविधियों की कार्यशैली की पूरी जानकारी है, पढ़े लिखे हैं और बैंकिंग सेक्टर का गहरा अनुभव रखते हैं और 40 साल से ज़्यादा का गहरा अनुभव उनका स्टॉक, स्टॉक मार्केट का है। लेकिन दिन दहाड़े उनके Demat अकाउंट में डाका डालकर उनके पोर्टफोलियो से सारे के सारे शेयर लूट लिए जाते हैं और वो करीबन करीबन डेढ़ करोड़ रुपए गंवा बैठते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, डेढ़ करोड़ रुपए। और सिर्फ ऐसा उन्हीं के साथ नहीं हो रहा। आप सोचेंगे कि रिटायर्ड अधिकारी हैं, पुराने हैं, टेक्नोलॉजी के बारे में कम जानते समझते होंगे, लेकिन बाजार के बारे में सब कुछ जानते समझते, लेकिन उनके साथ ऐसा हो सकता है। तो फिर ऐसा नहीं है। जो यंग टैलेंटेड आईटी प्रोफेशनल, जिनको आप जानते समझते हैं कि उन्हें हम सबसे ज़्यादा समझ होती है इन सब की हैकिंग की, गैजेट्स की, मोबाइल्स की, लैपटॉप की, पासवर्ड्स की, ओटीपीज़ की, ये भी इन डकैतों से नहीं बच पाए। जिसे सब कुछ समझ हो उसके बावजूद उनके अकाउंट में भी ऐसी हैकिंग हो जाती है। और आज हमारे साथ एक ऐसे ही व्यक्ति और हैं जिनके अकाउंट को हैक करके उनके पोर्टफोलियो में 36 लाख रुपए का चूना लगा दिया गया है और वो कुछ भी नहीं कर पाए, जबकि वो खुद स्वयं आईटी प्रोफेशनल है। और जैसे जैसे हमारी पड़ताल आगे बढ़ी, कुछ और चौंकाने वाले खुलासे होते हुए हमारे सामने नजर आए। आमतौर पर सोसाइटी में फाइनेंशियली होशियार माने जाने वाले, समझदार माने जाने वाले, वेल एजुकेटेड प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉयज़ जो टैक्स डिपॉजिट से लेकर रिटर्न्स को लेकर, टैक्स सेविंग से लेकर सारी गुणा गणित को अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन शेयर बाजार के इस डकैतों से वो खुद को नहीं बचा पाए। डीमेट के डकैतों से उनके खाते में भी डाका डालकर बड़ी पोर्टफोलियो रकम लूट ली गई है। तो ये कुछ ऐसे आज मामले हैं जो हम आपके सामने रखेंगे। अब सबसे बड़ी बात यह कि जब ये मामले इस तरह के सामने आते दिख रहे तो हमने सोचा कि क्यों ना इसे गहरे में जाकर पड़ताल की जाए कि क्या हुआ है, क्यों हुआ है, कैसे हुआ है। अब आप समझ गए मामला तो बड़ा है, कैसे कैसे लोगों को लूटा गया है और ये लिस्ट और भी बड़ी है और भी लंबी है, समय की सीमा है, इसलिए कुछ सैंपल्स हम आपके सामने, कुछ लोगों को ऐसे आपके सामने रख रहे हैं जो आपको अपनी आप बीती बताएंगे। लेकिन हो सकता है शायद आप में से भी किसी के साथ ये हुआ हो, क्योंकि हम हमें जो पता चला है, हमें जो सोर्सेज बता रहे हैं, पुलिस सोर्सेज वो बता रहे हैं कि ये लिस्ट काफ़ी लंबी है। लेकिन होता है कि कुछ डर होता है, कुछ सामाजिक संकोच होता है और कुछ ये भी कि सही प्लेटफॉर्म पर बात नहीं रखने का फ़ायदा क्या है। इसलिए कई सारे ऐसे इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स हैं जो अपनी आप बीती बताना नहीं चाहते। लेकिन मामले की गंभीरता को देखते हुए हमने इस पूरे मामले को टीवी के पर्दे पर लाने का ये फैसला किया है, क्योंकि आमतौर पर इस तरह के वित्तीय और बाजार से जुड़े जटिल मामले न्यूज़ चैनल की सुर्खियाँ नहीं बन पाते हैं। दरअसल तेजी से लोकप्रिय हो रहे स्टॉक मार्केट पर के सारे इन्वेस्टर्स डकैतों के निशाने पर हैं। आपका Demat अकाउंट जहां बिना किसी खून खराबे और हथियार का इस्तेमाल किए ये लुटेरे आपके जीवन भर की गाढ़ी कमाई कुछ ही मिनटों में साफ कर देते हैं। और टेक्नोलॉजी के ज़माने में सिर्फ एक बटन दबाकर आपके Demat अकाउंट को हैक कर लिया जाता है और पलक झपकते ही आपके पोर्टफोलियो में से सारे शेयर बेचकर उसकी जगह आपके अकाउंट में पेनी स्टॉक या छोटे शेयरों से या फिर इलिक्विड शेयरों से इन्हें भर दिया जाता है। अब मैं आपको बताऊं कि जब इस तरह के बड़े मामले हो रहे हैं, इस तरह के सीरियस मामले हो रहे हैं, तो हमारा फ़र्ज़ है कि आपको ये बताया जाए, समझाया जाए कि Zee Business के दर्शक किसी भी तरह से इस तरह की हैकिंग का शिकार ना हो। इसके लिए हमने सबसे पहले ये पड़ताल की कि ये करते कैसे हैं, क्या करते हैं और कैसे करते हैं। और उसके बाद जो खुलासे हमारे सामने आए, आप यकीन मानिए आपके पैरों के तले से ज़मीन खिसक जाएगी। हमारी पड़ताल में इस बात का खुलासा हुआ है कि शेयर बाजार के ये लुटेरे बेहद आसानी से आपके Demat अकाउंट का कंट्रोल हासिल कर लेते हैं और यकीन मानिए कि आपकी एक छोटी सी लापरवाही इनका रास्ता साफ कर देती है। आइए तो मैं सबसे पहले आपको सुनवाता हूँ और दिखाता हूँ वो तरीका जिसके ज़रिए ये हैकर्स आपका अकाउंट हैक करते हैं। सबसे पहले आपका हैकर आपके फ़ोन नंबर पर फ़ोन करेगा। आपका जो भी फ़ोन है अपने ब्रोकर के पास आपने जो रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर रखा है उस पर फ़ोन आता है। अब आप किसी एरे गेरे का फ़ोन तो लेंगे नहीं, किसी अननोन नंबर से फ़ोन आएगा तो आप उठाएंगे नहीं, इतने समझदार तो आप सब हैं, बिल्कुल हैं। तब एक ऐप है, उस ऐप का नाम है एनी कॉलर। ये वेब बेस्ड ऐप है और एनी कॉलर में होता ये कि अगर आप किसी भी और का नाम इस्तेमाल करके किसी और फ़ोन नंबर से फ़ोन करें, लगेगा ये आपकी स्क्रीन पर उसका नाम आएगा। फ़र्ज़ करें मैं अपनी वाइफ को फ़ोन कर रहा हूँ, राइट, अपने फ़ोन नंबर से, लेकिन अगर मैंने एनी कॉलर के नाम से वो वेब का वो ऐप का इस्तेमाल करके फ़ोन किया और अगर मैं ये दिखाना चाहता हूँ मैं नहीं मेरे बेटे के फ़ोन नंबर से फ़ोन आ रहा है, तो उसके उसके फ़ोन नंबर पर जब फ़ोन आएगा तो उन्हें दिखेगा बेटे का नाम, नहीं कि मेरा नाम, जबकि फ़ोन करने वाला मैं हूँ। ये ऐप बहुत सालों से चल रही है और बहुत लोग उसका मज़े मज़े के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इन हैकर्स ने और डकैतों ने इसका इस्तेमाल आपके Demat अकाउंट को लूटने के लिए किया है। कैसे? अब आपका मोबाइल है, आपके मोबाइल में आपका जो ब्रोकर है उसका नंबर रजिस्टर्ड होगा, उसका नंबर आपने सेव करके रखा होगा। जो भी एक्स वाई जेड ब्रोकर के पास आपका अकाउंट है, आप हमेशा उस, उसका नंबर आप सेव करके रखते हैं। अब ये हैकर किसी और नंबर से फ़ोन करते हैं, लेकिन दिखाते ऐसे कि फ़ोन उस ब्रोकर के ऑफिस से आ रहा है। जी हाँ, ध्यान से सुनिएगा, फ़ोन किसी और नंबर से करेंगे लेकिन वो आपके मोबाइल डेटा का कंट्रोल करके ऐसे दिखाएंगे जैसे कि आपके ब्रोकर से आपको, ब्रोकर के ऑफिस से आपको फ़ोन आ रहा है। अब जाहिर सी बात है ब्रोकर का ऑफिस आपको फ़ोन करेगा, आप उठाएंगे, बात करेंगे। अब देखिए स्मार्टनेस इनकी, करते क्या है, जैसे आप फ़ोन उठाएंगे, आप एक्स वाई जेड बोल रहे हैं, जी हाँ, आपका हमारे यहाँ अकाउंट है, जी हाँ, आपके Demat अकाउंट पे ये एड्रेस दिया है आप ही का है, जी हाँ, ये ईमेल आईडी फ़ोन नंबर आप ही का है, जी हाँ, आप सब कंफर्म करेंगे। और उसके बाद आपको और कॉन्फिडेंट करने के लिए वो ये बताएंगे कि देखिए आपके Demat अकाउंट में ये ये सारे सारे शेयर हैं। तो आप बोलेंगे अरे वाह, मेरे शेयर तो या तो मुझे ही पता है या मेरे ब्रोकर को ही पता है, और आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाएंगे कि हाँ फ़ोन ब्रोकर के ऑफिस से। यही ऐसे ही ना, जब अगर कोई आपको बैंक अकाउंट के नाम से फ़ोन करे और ये कहे कि आपका ये बैंक अकाउंट है, ये डिटेल्स है, ये सब है, और साथ में ये भी बता दे आपके पिछले पांच ट्रांजेक्शन ये ये बैंक बैलेंस है, तो आप मानेंगे ना कि उसी बैंक से फ़ोन आया। एग्जैक्टली यही तरीका ये अपनाते हैं। और जब आपको सारे बताते हैं कि देखिए ये आपके अकाउंट में शेयर हैं, तो आप पूरा विश्वास कर लेते हैं और बस यहीं से इन हैकर्स का खेल शुरू होता है। फिर वो कहेंगे ये आपका जो भी डिटेल्स हैं, इन डिटेल्स में से कोई आपको चेंज करनी है, करनी है तो मैं तुरंत कर देता हूँ। कोई आपका एड्रेस चेंज करना हो, ईमेल आईडी चेंज करना हो, फ़ोन नंबर चेंज करना हो, और जैसे आप कहेंगे हाँ हाँ कर दीजिए। अगर कई बार होता है ना कि आपकी ईमेल एड्रेस चेंज हो गई, आप कहते हैं चलिए ठीक है, सामने से ही फ़ोन किया है, कर देता हूँ। और जैसे आप ये कहेंगे कि आइए मेरा ईमेल एड्रेस चेंज कर दीजिए या मेरा कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस चेंज कर दीजिए। और जैसे ही वो चेंज करने की बात आप करते हैं वो कहेंगे कि आपके पास एक ओटीपी आएगी, बस ये ओटीपी आप मुझे दे दीजिएगा ताकि मैं आपका अकाउंट अपडेट कर दूं। और वही सबसे बड़ी गलती होती है, जैसे ही आपने ओटीपी शेयर की और बस उसके बाद आपके अकाउंट का पूरा का पूरा कंट्रोल, हंड्रेड परसेंट कंट्रोल उन हैकर्स के पास में, और वो ओटीपी लेते ही फिर वो आपके अकाउंट में पूरा का पूरा आपको कंट्रोल लेकर जो उसको एक्शन लेना वो लेगा। तो पहली सबसे बड़ी चीज़ है कि वो आपको पूरा भरोसा दिलाते हैं एनी वन कॉलर की ऐप से, उसके बाद आपको सारी डिटेल्स लेकर आपको ओटीपी भेजते हैं। अब इनमें से आपके कुछ कुछ लोग ऐसे समझदार भी हैं जो जानते हैं कि ओटीपी देनी नहीं है, या फिर ऐसे लोग भी हैं जो ये कहेंगे नहीं भाई मुझे तो कोई डिटेल्स अपडेट नहीं करनी, मेरी तो जितनी डिटेल्स है वही सही है, मुझे और कोई डिटेल्स अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो बोलिए चलिए कोई बात नहीं सर, आपको अपडेट नहीं करनी फिर भी मैं आपको आपका केवाईसी अपडेट कर देता हूँ, सारी डिटेल्स यही है क्योंकि रेगुलर तो केवाईसी आपको अपडेट करना ही होता है। तो चलिए मैं आपको एक ओटीपी भेजता हूँ, आपके पुराने डेटा का ही केवाईसी अपडेट कर देते हैं, आपका काम अगले एक साल के लिए हो जाएगा, दो साल के लिए हो जाएगा। तब आप सोचेंगे चलो इस फ़ोन पे मैंने दस मिनट तो लगाए हैं, क्यों फालतू में और टाइम वेस्ट है करें, कभी न कभी तो अपने को केवाईसी अपडेट करना ही होगा, चलो कर लेते हैं। तब वो फिर से आपको एक एटीपी भेजेंगे, ओटीपी भेजेंगे, और जैसे आपने वो ओटीपी उनको दी आप फिर से इनके शिकार हो जाएंगे। तो इस पड़ताल में हमें जो जानकारी मिली है वो बिल्कुल साफ-साफ है कि हैकर्स पूरी तरह से आपके अकाउंट की ओटीपी लेकर आपका अकाउंट का कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। ये दूसरा तरीका है। अब तीसरा तरीका इससे और ज़्यादा खतरनाक है। ये सुनकर तो आपके होश उड़ जाएंगे कि इस तरीके में आपसे ओटीपी ही नहीं मांगी जाती। अब आप ये सोचेंगे कि बिना ओटीपी के भी अगर हमारा अकाउंट हैक हो सकता है तो फिर करें तो क्या करें। अब पहले ये तरीका समझिए कि किस तरह से ये किया जाता है। कई बार ये होता है कि आपने कई लंबे समय से अपना अकाउंट इस्तेमाल नहीं किया, राइट। अगर आपने अकाउंट इस्तेमाल नहीं किया तो होता ही है कि आप कई बार अपना पासवर्ड भूल जाते हैं, और पासवर्ड भूल जाते हैं तो फिर आप जाते हैं फॉरगेट पासवर्ड पर, रीसेट पासवर्ड पर, राइट, क्लिक करते हैं। समझिए आपने जहां Demat अकाउंट खोल रखा है या जहां ट्रेडिंग अकाउंट खोल रखा है वहां पर आप रीसेट पासवर्ड पर जाएं या फॉरगेट पासवर्ड पर जाएं, और फॉरगेट पासवर्ड पर जब आप जाते हैं तो आपकी रिक्वेस्ट जाती है उस ब्रोकर को जिसके पास आपका डीमैट या ट्रेडिंग अकाउंट है, राइट। अब ब्रोकर आपको पासवर्ड रीसेट करने के लिए आपको एक लिंक भेजता है, राइट। और ये जो लिंक आता है वो लिंक आप में आपसे कुछ डिटेल्स मांगता है, आपकी basic details, date of birth वगैरह, या कोई ऐसे सिक्योरिटी वाले क्वेश्चंस होंगे कि आपका पहला जॉब कौन सा था, गाड़ी कहाँ थी, आपकी मदर का मेडन नेम क्या, अलग अलग होते हैं। तो वो आप जैसे डिटेल देने की कोशिश करें, आप आपको उस वो लिंक भेजा जाता है। मज़े की बात क्या है, ब्रोकर ने तो ये लिंक आपको भेज दिया, लेकिन ये हैकर्स इतने स्मार्ट, इतने चालाक, इतने शातिर हैं कि वो लिंक आप तक नहीं पहुंचता, इन हैकर्स तक पहुंच जाता है। और वो हैकर्स फिर वो अपने हिसाब से इंफॉर्मेशन मांगकर पासवर्ड रीसेट कर लेते हैं और जैसे रीसेट किया कंट्रोल उनके हाथ में आ जाता है। तो ये दूसरा तरीका है जिसके जरिए आपको ओटीपी भी नहीं मांगी जाती है। अब आप सोचेंगे बिना ओटीपी, और आपको कैसे पता चलेगा कि जो ब्रोकर आपको लिंक भेज रहा है वो आप तक पहुंचा नहीं है, और ब्रोकर को कैसे पता चलेगा कि जो लिंक वो अपने क्लाइंट को भेज रहा है वो क्लाइंट को नहीं जाकर वो लिंक जा रहा है हैकर्स के पास में। तो ये दूसरा तीसरा बड़ा तरीका है जिसके जरिए हैकर्स अपना पूरा का पूरा खेल करते हैं। समझ में आ गया ना, ये हैकर्स कितने बड़े दिमाग वाले शातिर हैं। आप हार मान जाएं, लेकिन ये हार मानने वाले हैं नहीं। हम आपको निराश या हताश नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम आपको ये बता रहे हैं क्योंकि ऐसे मामलों में जानकारी जो है वही आपका बचाव है। तो अब तक की पड़ताल में हम आपको बता चुके हैं कि Demat अकाउंट की हैकिंग कैसे होती है और इसमें आपकी क्या भूमिका होती है। लेकिन अब हम आपको बता रहे हैं कि Demat अकाउंट की हैकिंग होने के बाद नुकसान क्या होता है। भरपूर नुकसान यानी कि लॉस एक, या फिर कचरा। आप सोचेंगे कचरा, जी हाँ, आपने सही सुना, कचरा यानी कि ऐसे शेयर जिनकी कीमत कचरे के बराबर है। अब यहाँ से हम दूसरे पायदान की तरफ बढ़ते हैं। हैकिंग के बाद किस तरह से आपको नुकसान देने की तैयारी है, यहाँ से शुरू होती है आपके डीमैट खातों में शेयरों की हेरा फेरी, और हैकर्स इन सारे कारनामों को अंजाम देता है। अब तक जो हमें पता चला उसके मुताबिक हैकर्स आपके खाते पर पूरा कंट्रोल करने के बाद, ध्यान से सुनिएगा, आपके खाते पर पूरा कंट्रोल करने के बाद आपके पोर्टफोलियो के सारे शेयर बेच देता है। जी हाँ, सही सुना आपने, कोई भी शेयर हो आपके पास एक्स वाई जेड, वो आपके सारे के सारे शेयर बेच देता है। अब आप सोचेंगे शेयर बेच दिया तो क्या हो गया, बेचे ही है ना शेयर, जब बिके हैं तो पैसा तो मेरे ही अकाउंट में आएगा ना, मेरे मेरे बैंक अकाउंट में आएगा, मेरे ब्रोकर के पास आएगा, मेरा ब्रोकर मुझे पैसा देगा। हाँ, यहाँ तक कि आपकी सोच सही है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि आपकी सोच से कहीं आगे चलते हैं हैकर्स और इस तरह के कारनामे करने वाले। ये क्या करते हैं, जैसे आपके अकाउंट में शेयर बेचा, सारे शेयर बेचे, उन शेयर के सामने नेचुरली आपके अकाउंट में क्रेडिट हो गई, क्रेडिट होते ही आपके लिए लिमिट होती है। अब उनके सामने वो ऐसे शेयर खरीद लेते हैं आपके अकाउंट में, तुरंत इधर बेचा इधर खरीदा, और वो शेयर ऐसे होंगे जिसे आप आमतौर पर पेनी स्टॉक्स कहते हैं, इलिक्विड स्टॉक्स कहते हैं, छोटे शेयर कहते हैं, कचरा शेयर कहते हैं। आप जो नाम देना चाहें दे दें, जिन्हें कोई खरीदना पसंद नहीं करता, जिनके पास हैं वो खुद बेचना चाहते हैं। सोचिए, तो ऐसे में जितने अमाउंट का आपके अकाउंट से शेयर बिका है अच्छी क्वालिटी का, उन शेयरों को बेचते ही सामने तुरंत, वक्त नहीं गंवाते, तुरंत आपके अकाउंट में दूसरे कचरा इलिक्विड शेयर खरीद लेते हैं, तो आपको पता भी नहीं चलेगा। और ब्रोकर भी ठीक है, आपने कोई शेयर बेचा, एक बेचा है, दूसरा ले रहे हैं, तो लिमिट है आपके पास, क्रेडिट है आपके पास, क्योंकि आपके शेयर तो Demat अकाउंट तो लिंक्ड है ब्रोकर के पास से, आपकी डिलीवरी लग जाएगी, सामने सामने तुरंत दूसरे शेयर आ जाते हैं और ऊंचे दामों पे आपको इलिक्विड शेयर चिपका दिए जाते हैं। और ये सब न सिर्फ आपकी अनुमति के, आपकी इजाज़त के बगैर हो रहा है, बल्कि इस चीज़ को गौर से सुनेगा, इस पूरी प्रोसेस में आपका ब्रोकर वो भी कहीं शामिल नहीं है। इसमें ब्रोकर का कोई रोल नहीं है, न ब्रोकर इस बात की इजाज़त दे रहा है, न आप इस बात की अनुमति दे रहे हैं, लेकिन हैकर्स ये सारा का सारा कारनामा कर रहे हैं। आपको हो सकता लगे कि, कि मेरा ब्रोकर ये क्या कर रहा है, लेकिन इसमें ब्रोकर का रोल नहीं है, ये रोल पूरा का पूरा हैकर्स का है। एक और आपकी सारी शेयर होल्डिंग निकाल कर बेच डाली और दूसरी ओर आपके Demat अकाउंट में, आपके ट्रेडिंग अकाउंट में भर दिया कचरा। कोई भी समझदार ऐसे शेयरों को खरीदेगा नहीं जिन खाते से पेनी स्टॉक्स बेचे जाते हैं। अब आप सोचेंगे पैसा कैसे गया, तो अगर आपके अकाउंट में कचरा शेयर आए हैं, पेनी स्टॉक आए हैं, इलिक्विड शेयर आए हैं, किसी ने तो बेचे होंगे ना, करेक्ट? एक ने बेचे तभी आपने खरीदे। अब ये गेम सारा वहां से शुरू होता है जिस अकाउंट से शेयर बेचे जाते हैं। जाहिर सी बात है जो शेयर बेच रहा है उसके अकाउंट में क्रेडिट आएगी, राइट, और वो पैसे उनको मिल जाएंगे। सोचिए कहां से लेकर कहां तक की पूरी कड़ी बनाई है। एक और आपके Demat अकाउंट को हैक किया जाए, हैक करने के बाद उन आपके अकाउंट में जो बढ़िया शेयर हैं उन्हें बेचे जाए, शेयर बेचने के बाद आपके अकाउंट में कचरा शेयर भर दिए जाए और वो कचरा शेयर हैकर्स के पसंद वाले अकाउंट्स में से बेचे जाएं या उन्हीं के किसी न किसी अकाउंट में से बेचे जाएं, ताकि वो शेयर आपके पास आ जाए और जो बेचने के पैसे हैं वो बेचने वाले को मिल जाए और उसमें उनकी जो भी सेटिंग हो हैकर्स के साथ में जो कुछ भी हो वो होती है। सोचिए इतना बड़ा पूरा चेन बनाकर ये गेम आपके पास, आपके साथ किया जाता है। ऐसे में आप चाहें तो भी क्या कर सकते हैं, आप चाहें तो भी इनसे बच नहीं सकते और चाहें तो भी जो पेनी स्टॉक्स आपके अकाउंट में आ गए उन्हें आप बेच नहीं सकते। तो एक तरीका ये है और दूसरा तरीका एक और है जिसमें यहाँ पर शेयर बेचे नहीं जाते। लेकिन दो तरीके हैं, एक आपके अकाउंट के अच्छी क्वालिटी के जो भी आपके शेयर हैं उन्हें बेच दिया जाए, कचरा शेयर आपके अकाउंट में डाल दिया जाए। दूसरा, आपके अकाउंट में अच्छी क्वालिटी के शेयर बेच दिए जाए और सामने के सामने लॉस आपके अकाउंट में कर दिया जाए, और वो लॉस भी इस तरीके से किया जाता है कि आपका लॉस किसी और का फ़ायदा। इलिक्विड ऑप्शन में आउट ऑफ द मनी के ऑप्शंस ट्रेड किए जाते हैं और तुरंत प्रभाव से आपके अकाउंट में लॉस दिया जाता है और उनको इंस्टेंट क्रेडिट मिल जाती है और उस पैसे से ऐश करते हैं। आइए अब हमारे साथ कुछ ऐसे लोग जुड़े हैं स्टूडियो में जो इन इस तरह की हैकिंग का शिकार हुए हैं। हम उनकी प्राइवेसी का ख्याल करते हुए उनकी पहचान में हम आपको नहीं बताएंगे, हम सिर्फ उनके पेशे से आपका परिचय कराएंगे जिससे कि आपको समझ में आ जाए कि किस तरह के वो अनुभवी हैं, किस तरह का उनका प्रोफेशन रहा है और उसके बावजूद वो इस तरह की हैकिंग का शिकार हुए। दो खास मेहमान मेरे साथ में हैं, दीपिका सिंह है और सचिन देड़िया साहब है, जो दोनों ही जाने माने साइबर एक्सपर्ट हैं। आज हमने उन्हें इसलिए बुलाया है कि वो इस तरह के पूरे मामलों में हमारी मदद कर पाएँ और साथ में हमारे साथ तीन खास ऐसे मेहमान हैं जिनके साथ में इस तरह की हैकिंग हुई है। सबसे पहले आपका परिचय करवाऊं एक रिटायर्ड सरकारी कर्मचारी से जिनकी उम्र है छियासठ साल, दूसरे हमारे आईटी प्रोफेशनल है जिनकी उम्र है 45 साल और सबसे कम उम्र वाले सैंतीस साल के हमारे साथ एक मेहमान है जो प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉई हैं। दीपिका जी से और सचिन जी से आप मिल ही चुके हैं। सबसे पहले जो हमारे रिटायर्ड सरकारी कर्मचारी रहे, सीनियर सिटीजन हैं, सरकारी विभागों में काम करने का उनका लंबा और गहरा अनुभव है और बाज़ार में भी लंबे समय से काम कर रहे हैं। आ, सर, आपकी उम्र पैंसठ छियासठ साल है, सिक्स, कितने साल से बाज़ार में आप?
सिक्सटी सिक्स हाँ। मैं कम से कम पैंतीस से चालीस साल तक ये बाज़ार में हूँ।
आपके साथ कब कब क्या क्या कैसे हुआ?
एग्जैक्टली मैं क्या, मेरा एक ब्रोकर का है ना व्हाट्सएप अकाउंट था।
जी जी।
व्हाट्सएप अकाउंट से नॉर्मली कॉल नहीं आते, लेकिन उस दिन हुआ क्या, मैं साढ़े तीन चार बजे हो गया था, उस व्हाट्सएप अकाउंट से मुझे कॉल आया और जैसा आपने बताया सेम सही तरीके से वही तरीके से उन्होंने मुझे सब कंफर्म किया, आपका नाम ये है क्या, आपका बर्थ डेट ये है क्या, वगैरह वगैरह।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 जी।
तो मैं सब हाँ हाँ बोलते गया।
जी।
तो उन्होंने बोला कि आजकल बहुत फ्रॉड, उन्होंने ये भी बताया मुझे कि आजकल बहुत सब सारे फ्रॉड हो रहे हैं, तो आप ज़रा के वाई सी कन्फर्म करेंगे क्या?
हम्म। हम्म। जी। ओके।
तो मैं बोला ठीक है कर लेंगे, क्योंकि मुझे भी वो करना ज़रूरी था।
हम्म।
तो मैं उसने पूछा सब बैंक बैंक अकाउंट ने डिटेल नहीं दिया मेरे को, लेकिन ये अकाउंट है कि तुम्हारा आईडी में अवेलेबल है, दूसरा तुम्हारा बर्थ डेट ये है क्या है, ईमेल आईडी है, बोला सब है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
फिर तुमको कुछ चेंज करना, जैसा आपने पूछा चेंज करना चाहते क्या, बोला नहीं मुझे कुछ चेंज नहीं करना है, हाँ ये कंफर्म है।
हाँ। राइट। हाँ।
तो एक बोला कि मैं ठीक है ये है, तो इसके लिए कंफर्मेशन के लिए मैं ये ऑफिस ये क्या बोलते हैं उसको, उनका उनके अकाउंट अपडेट एग्जैक्टली अपडेट कर सक करता हूँ, उसके लिए आपको एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आने के बाद मुझे ज़रा दे दो और बाद में वो कंफर्म हो जाएगा।
अपडेट करने के लिए। हाँ। हम्म हम्म। जी। हाँ। ओके।
तो मैं इस बोला में आ गया, पाँच मिनट के बाद O T O T P आया, मैं ओ टी पी आया, मैं दे दिया उनको।
हम्म। ओ।
ये दो जून को हुआ था।
दो जून को, ओके।
हाँ, ये बात सब मैं भूल गया।
हाँ ठीक है, भूल गए। हाँ।
Exactly one week after that, मुझे एट जून को ये मेरा अकाउंट में पूरा ट्रांजैक्शन हो गया, धाड़ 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 सब सेल जीरो हो गया, सब जीरो हो गया मेरा अकाउंट।
हाँ। हम्म। शेयर सेल हो गया। आपको कब और कैसे पता चला कि आपके अकाउंट से शेयर बिक गए?
हाँ हाँ, इसमें मेरा ब्रोकर को मैं मानता हूँ, उसने मेरे को इमीडिएटली साढ़े तीन चार बजे आठ जून को मेरे को फ़ोन करके पूछा कि बाबा आपने कोई ट्रांजैक्शन किया है क्या आज?
हाँ। हाँ। हाँ।
तो बोला मैं बिल्कुल कुछ किया नहीं आज।
हाँ।
तो नहीं नहीं आपका ट्रांजैक्शन बहुत ट्रांजैक्शन दिख रहे हैं, ये आपके है क्या, आपके नाम से हुए हैं?
हम्म। हाँ।
बोला बिल्कुल किया नहीं, आप एक काम करो इसको ब्लॉक कर दो बोला।
हाँ। अच्छा।
तो उन्होंने इमीडिएट स्टेप लिया, उन्होंने पहला अपने बी एस सी या एन एस सी को उन दोनों को उनको बताया कि ये ये ट्रांजैक्शन सही नहीं है।
हम्म। जी। जी।
उसी के साथ उन्होंने है ना शाम को, उसी दिन शाम को पुलिस को कंप्लेंट कर दिया साइबर सेल में।
हम्म। हम्म।
इसके से हुआ क्या कि वो ट्रांजैक्शन अभी भी होल्ड पे है।
ओके।
अभी अभी और थोड़ा सा मैं मेरा जानकारी बता हाँ हाँ
नहीं तो ये तो शेयर बिका, शेयर तो बिक गया आपके अकाउंट से पैसा, लेकिन इसके अलावा क्या आपके अकाउंट में कुछ शेयर भी खरीदे गए हैं?
हाँ तो वो सेकंड पार्ट में बताता हूँ मैं।
हाँ जी जी जी
थोड़ा जो मेरा जान के उस से बताऊँ कि जो आप मैं बेचता हूँ उसके इमीडिएटली सौ टक्का तो मैं खरीद नहीं कर सकता हूँ, उसका टू थर्टी परसेंट जो है वो ही ले सकता हूँ।
जी। करेक्ट। हम्म जी।
तो उन्होंने वो पेनी अकाउंट जैसा आपने बोला पेनी अकाउंट लिया, उस टाइम वो पेनी अकाउंट की कीमत थी थर्टी फाइव रुपीज़, पैंतीस रुपये।
हाँ हम्म। ओके, पैंतीस रुपए को कोई पेनी स्टॉक खरीदा।
हाँ, और जब मैं पुलिस स्टेशन एक टाइम मुझे गया था तो वो अकाउंट की कीमत पंद्रह रुपये हुई थी तब तक।
जी। हाँ। बस।
हाँ पंद्रह क्या और अब मेरे ख्याल से और कम हुई है क्योंकि मैं उसमें जानकारी नहीं लाता था।
हाँ। नौ रुपये।
हाँ तो वो सिक्सटी परसेंट उन्होंने वो ले लिए, बाकी के फोर्टी परसेंट में क्या हो गया कि वो पैसा मेरे को एक्चुअली मुझे आना चाहिए था, लेकिन उसमें से भी थोड़ा पैसा मेरा ब्लॉक हो गया क्योंकि उन्होंने क्या किया, शेयर है ना ट्रांसफ़र नहीं किए।
हाँ। हम्म। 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 तो अब आप ये कहने कि आपके यहाँ से गलती जो हुई सबसे बड़ी ओटीपी देने की हुई, लेकिन ओटीपी देने के बाद आपने 2 जून को ओटीपी दिया और फ्रॉड हुआ 8 जून को।
आठ जून को।
8 जून को बाज़ार बंद होने के बाद शाम को आपको पता चला, जब आपके ब्रोकर ने आपको फ़ोन करके बोला कि आपके अकाउंट में से तो आपने सारे के सारे शेयर बेच दिए, लगभग 1.5 करोड़ के शेयर थे, आपने सारे बेच दिए, और आपने कहा नहीं मैंने नहीं बेचे।
हाँ।
तब अचानक से पता चला कि कुछ तो गड़बड़ हुआ है, और ये गड़बड़ी पता चलते ही आपके ब्रोकर ने एक्सचेंजेस को इन्फॉर्म किया, एक्सचेंज ने उस ट्रेड के सारे पे इन और पे आउट रोक दिए। तो जितने शेयर आपके बिके थे उनके सामने जितने आपके खरीद दिए गए उनका पे इन पे आउट रोक दिया गया और बाद में पुलिस कंप्लेन हुई और ये मामला हुआ। तो बेसिकली जो सबसे बड़ी गलत गड़बड़ जो हुई या गलती आपके यहाँ से हुई ओटीपी दे देने की हुई।
एकदम सही सही मैं मानता हूँ, ये मेरी गलती है, ये मानता हूँ।
जी हाँ, नहीं नहीं ठीक बात है, हम गलती मानेंगे तो हम गलती सुधारेंगे। तो पहली चीज़ ये है कि कहीं भी किसी भी लेवल पर आपको कहीं भी ये चीज़ ओटीपी जो है वो किसी को शेयर नहीं करनी है। तो दीपिका क्या कहेंगे, सबसे पहली और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जान चली जाए पर ओटीपी ना जाए। <laughs>
सर, अभी यहाँ पे तो उन्होंने माना कि इन्होंने ओटीपी अपना दिया, बट देर आर वेज जिसमें ओटीपी अगर पर्सन ना भी दे तो भी ओटीपी रिट्रीव किया जा सकता है।
हम्म हम्म करेक्ट, बिल्कुल हाँ, वो उस पर भी मैं आऊँगा, वो वो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है।
जी, अभी पहला जी जी पहला अगर हम जाए तो जो तकनीक इधर इस्तेमाल की गई थी वो थी सोशल इंजीनियरिंग की।
जी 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 जी। सोशल इंजीनियरिंग, अच्छा इसे ज़रा समझें।
सोशल इंजीनियरिंग, हाँ जी, ये जब इन्हों की इंफॉर्मेशन जो थी परपेट्रेटर साइड को, जालसाज को पता थी, उन्होंने वो इन्फॉर्मेशन बता के एक विश्वास दिलाया कि हाँ मुझे आपके बारे में ये पता है।
हम्म हम्म हम्म
इसकी वजह से जो इतने एक्सपर्ट लोग हैं जिन्होंने इतने सालों तक शेयर मार्केट में किया है, ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों, इससे इनका एक विश्वास आ गया कि ठीक है ये हमारे ब्रोकर के एंड से ही है।
हम्म हम्म करेक्ट।
दूसरा, जो इमीडिएट एक्शन नहीं हुआ यहाँ पे, वरना यूजुअली ओटीपी शेयर करने के बाद इमीडिएट एक्शंस होते हैं तो तभी रिलेशन बनाना आसान पड़ जाता है कि ये एक्शन की वजह से ये रिएक्शन आया है।
हम्म करेक्ट।
तीसरा, जो एक वेरिफिकेशन कॉल ना आना, जब भी हम किसी भी एक लिमिट के ऊपर कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं, बैंक में, Demat अकाउंट में, किधर भी, एक वेरिफिकेशन कॉल या मैसेज आना चाहिए।
करेक्ट। हम्म
चौथा, जो इनके ब्रोकर्स थे उनके पास तो इनकी सारी इन्फॉर्मेशन है, तो उन्होंने ये देखा कि ऐसी डिवाइस जो इनकी नहीं है वहाँ से लॉगिन हुआ है, ब्रोकर को थोड़ा तो शक जताना चाहिए था कि ये कैसे हुआ।
हम्म हम्म बिल्कुल, तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपके लिए क्वेश्चन मार्क पैदा करती है और अगर इन चीज़ों पर फोकस किया जाता तो शायद बड़े नुकसान से बचा जा सकता था। आपको बता दूं, डेढ़ करोड़ के एक करोड़ छियालीस लाख रुपए के शेयर बेचे गए इनके अकाउंट से, और सामने क्या मिला इन्हें? तीन लाख पचासी हज़ार शेयर उनतीस रुपये के दाम पर कनानी इंडस्ट्रीज़ के, और जिसे बेचे थे इस कंपनी के प्रमोटर ने, जब बेचे तब उनतीस रुपये का भाव था, आज भाव आठ नौ रुपये के आसपास है। अब आप समझ सकते हैं कि किस तरह से ये पूरा खेल हुआ। खेल हुआ। आइए बढ़ते हैं दूसरे अकाउंट की तरफ, दूसरे शिकार की तरफ, और ये है आईटी प्रोफेशनल। और आईटी प्रोफेशनल इनको सब पता है, हैकिंग क्या होती है, ओटीपी क्या होता है, पासवर्ड क्या होता है, सेफ्टी सिक्योरिटी क्या होता है। सर ये तो सब आप जानते हैं।
Yes,
बिल्कुल। अब ये बताइए, आपकी उम्र कितनी है, कितने सालों से आप इन्वेस्ट कर रहे हैं?
45 years, almost close to 20 years.
बीस साल।
हाँ।
आपको भी निवेश, मतलब आप स्टॉक मार्केट के बारे में सब अच्छे से जानते हैं और आईटी के बारे में भी जानते हैं।
हाँ हाँ, जानते हैं, करेक्ट।
पहली जून, डेट भी आपकी सबकी मिलती जुलती है, इनके दो जून को हुआ, आपके पहली जून को हुआ।
फर्स्ट हाँ।
क्या हुआ सर जरा बताएं।
एक्चुअली मैंने सुबह तो ऑलमोस्ट 11:30 तक तो अकाउंट मेरा मैंने मॉनिटर कर रहा था।
ओके।
तो सुबह इनिशियली जब मैंने 6:30 को लॉगिन करने की कोशिश की तो तभी मुझे थोड़ा डाउट आया कि मेरे अकाउंट में लॉगिन नहीं हो रहा है।
हम्म
तो इसके लिए फॉर द सेफ्टी एक नाइन ओ क्लॉक मैंने मेरा पासवर्ड चेंज कर दिया, क्योंकि मुझे लगा कुछ गड़बड़ है करके।
हम्म हम्म
तो नाइन ओ क्लॉक मैंने मेरा पासवर्ड चेंज कर थोड़ा, क्योंकि लॉगिन नहीं हो रहा था, मैंने सेफर साइड पे चलो पासवर्ड चेंज कर दो करके, तो 9 बजे सुबह मैंने पासवर्ड चेंज कर दिया था मेरा।
ओके। अच्छा, आपको अंदाज थोड़ा सेंस मिल गया। ओके।
उसके बाद में या साढ़े ग्यारह बजे तक तो मैं चेक कर रहा था प्रोफाइल, पोर्टफोलियो वगैरह, तो वो बराबर था, कुछ प्रॉब्लम नहीं था। उसके बाद में मैं मेरे काम के लिए बाहर चला गया। उसके बाद में मैं वापस आया तो एक अराउंड 1:30 मैंने चेक किया, मेरे मोबाइल पे एक मैसेज आया था और वो मैसेज था कि आपका मार्जिन जो है वो by thousand percent it got exceeded.
हम्म अच्छा।
और ऐसे मार्जिन के मैसेज और वो जैसे मैसेज आया तो मुझे लगा कि अरे मैंने तो सुबह से कुछ ट्रेडिंग की नहीं है और मैंने तो फ्यूचर एंड ऑप्शंस में कुछ ट्रेडिंग की नहीं है, तो फिर ये कैसे मैसेज आ गया।
ओके। हाँ। हम्म हम्म करेक्ट।
तो उसके बाद में फिर भी मुझे लगा कि नहीं ये कुछ गलत मैसेज ट्रिगर हुआ है, और फिर भी मैंने सोचा चलो आधे घंटे के बाद अराउंड 1:50 मैंने सोचा कि पोर्टफोलियो चेक करो करके, तो मैंने पोर्टफोलियो चेक किया तो I was shocked क्योंकि जो भी मेरे होल्डिंग्स थे वो पूरे के पूरे साफ किए गए थे।
हम्म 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 My God.
और उसके सामने मैंने जब पोजीशंस पे क्लिक किया तो I was shocked कि उसमें ऐसे पोजीशंस आए थे जिसमें 10.8 लैक्स का लॉस दिख रहा था ऑलरेडी।
हम्म। अच्छा, लगभग ग्यारह लाख रुपए का नुकसान।
ग्यारह लाख रुपए का लॉस दिख रहा था सामने।
हम्म हम्म।
तो फिर ये तो तुरंत फिर मैंने ब्रोकर को फ़ोन लगाया।
फिर आपने क्या किया? हाँ।
मैं ब्रोकर को फ़ोन करके बोला कि ये ऐसा ऐसी बात है।
हाँ।
तो सामने से एक्चुअली ठीक है, वो अपनी अपनी तरफ से बताने की कोशिश कर रहे थे कि आपके अकाउंट में तो आप ही लॉगिन कर सकते हो, दूसरा कोई लॉगिन ही नहीं कर सकता।
हाँ। हम्म हम्म।
तो ये समझाते समझाते उन्होंने सात आठ मिनट लिए।
हम्म।
उसके बाद में फिर एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, ऐसे करते करते चालीस मिनट में कॉल पे था, दो से लेके दो चालीस तक।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये चालीस मिनट के बीच में कंक्लूजन ऐसे हो गया कि आपको पुलिस स्टेशन में जाना है और आपको कंप्लेंट लॉज करनी है करके।
हम्म। क- ओके। ओ,
तो कंप्लेंट लॉजिंग का फाइनल कंक्लूजन वहाँ से सामने से आ गया।
हाँ।
और इनिशियली उन्होंने मुझे बोला कि आप फर्स्ट थिंग आप वापस आपका पासवर्ड चेंज करो करके।
ओके।
तो जैसे मैंने दो बजे उनको कॉल किया, दो पाँच को मैंने वापस एक बार पासवर्ड चेंज किया और तभी मैं मेरे लैपटॉप पे लॉग्ड इन था।
हाँ। हाँ।
तो दो पाँच के मैं उनसे साथ बात कर रहा हूँ ब्रोकर के साथ, और दो बीस को मैंने देखा मेरा सेशन वापस बंद हो गया, तो लॉग आउट कर दिया।
हाँ। मतलब किसी ने आपको लॉग आउट कर दिया। हाँ।
तो वापस दो बीस के बाद में वापस मैंने एक बार पासवर्ड रिसेट किया।
हाँ हाँ।
तो to be very frank, password reset एक मजाक बन चुका था वो दिन।
मतलब आप पासवर्ड रीसेट करें, उधर हैकर आपका पासवर्ड वापस चेंज कर रहा है, आप वापस चेंज करें, आप वापस।
पासवर्ड चेंज कर रहा है, वो उधर से कर रहा है, तो
अब आप समझिए इनके अकाउंट में हुआ क्या, जो शेयर थे इनके पैंतीस चालीस लाख रुपए के, सारे के सारे शेयर बेचे, छत्तीस लाख रुपए के शेयर आपके बेचे।
बराबर।
अब सोचिए छत्तीस लाख शेयर के बेचने के बाद, जैसे सर के अकाउंट में तो कोई पेनी स्टॉक खरीद लिया गया, इनके अकाउंट में दूसरे तरीके के काम हुए, out of the money options में ट्रेड हुआ। कैसे? इनके अकाउंट में आइडिया का out of the money option खरीद लिया गया। फॉर एग्जांपल छः रुपये का पुट उन्होंने पाँच पैसे में खरीद लिया और पाँच पैसे में बेच दिया और ख़रीदा डेढ़ रुपये में, फॉर एग्जाम्पल, यानी कि डेढ़ रुपये में आप कोई पुट ऑप्शन खरीद के तुरंत ही पंद्रह मिनट बाद पाँच पैसे में बेच रहे हैं आउट ऑफ द मनी का। आउट ऑफ द मनी के ऑप्शंस में हार्डली लिक्विडिटी होती, कोई ट्रेड करता नहीं, और आप इन्हें ट्रेड पूरा घुमा दिया तुरंत प्रभाव से आपके, मतलब सोचिए डेढ़ रुपये में आप पुट खरीदे और पाँच पैसे में बेचें, आपके अकाउंट में कितना लॉस आ जाएगा। सेम इन्होंने कोल इंडिया के, कोल इंडिया में यही किया, डेढ़ रुपये में कॉल बेची और पाँच रुपये में उसी कॉल को वापस खरीद लिया, तो आपके नुकसान ही नुकसान आ गया। जीएमआर का कॉल डेढ़ रुपये में बेचा है, पंद्रह पैसे में इनके अकाउंट में खरीदा है पहले, तो आप सोच सकते हैं कि किस तरह से पंद्रह पैसे में बेचा है और डेढ़ रुपये में खरीदा है, यानी कि कुल मिलाकर out of the money options trade करके इनके अकाउंट में लॉस दे दिएगा, आपके अकाउंट में पूरा का पूरा नुकसान आ गया। यही कहानी है आपकी, और ये तुरंत मतलब मिनटों में बात करते करते हो गया।
बराबर बराबर। हाँ, तो ये दो बजे तक तो आ, मेरे ख्याल से कुछ ग्यारह लाख तक लॉस दिखा रहा था क्लोज टू, बट जब मैं बात कर रहा था ब्रोकर से दो से दो चालीस, वहाँ पे भी एक ट्रेड हो चुका है, वो टाइम पे भी उसने एक ट्रेड कर चुका है।
हाँ। हम्म।
और जब मुझे बोला गया कि नहीं अभी आपको तो पुलिस स्टेशन जाना है कंप्लेंट करने के लिए, तो पुलिस स्टेशन वहाँ से ऐसे बोला गया कि आपको पुलिस स्टेशन जाना है और पुलिस स्टेशन से आपको ईमेल भेजना है ब्रोकर को और फिर ब्रोकर एक्ट करेगा।
हम्म। हम्म हम्म
आप, मैं जस्ट इमेजिन कर रहा था, मेरे सामने बिट चौकी था जहाँ पे मैंने जितना देखा है, मैंने तो उधर ना कंप्यूटर देखा है ना लैपटॉप देखा है।
हम्म हाँ।
तो मैं सोचने लगा कि ये बिट चौकी में जाके कैसे ईमेल बताएगा।
एग्जैक्टली हम्म
तो ब्रोकर से जो इन्फॉर्मेशन आई वो भी क्लियर नहीं थी। नियरेस्ट पुलिस चौकी, no, that was not a correct information.
हम्म और दूसरा ये कि ब्रोकर चाहता आपके इतने बोलने के बाद तुरंत अकाउंट ब्लॉक कर देता।
नहीं हुआ। वो दो से दो चालीस भी एक ट्रांजैक्शन हुआ और उसके बाद में दो चालीस से तीन पाँच तक ही दूसरा ट्रांजैक्शन हुआ।
हम्म माय गॉड, ओहो। तो मतलब अगर ब्रोकर थोड़ी सावधानी रखकर अगर तुरंत ये इस इस केस में तो मतलब आप क्लियर कट ये है कि इन्हें पूरा अंदाजा है, इन्होंने कोई इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं की। सचिन कुछ भी नहीं किया इन्होंने, तो फिर कैसे हैक हो गया? सामने सामने देख रहे हैं अकाउंट इनका पासवर्ड बार बार रीसेट हो रहा है, मतलब ये कैसे?
जी बिल्कुल। आ, मुझे तो ऐसा लगता है कि हैकर्स जो है वो पूरी प्लानिंग के साथ आए ये Demat अकाउंट फ्रॉड करने के लिए, क्योंकि उन्हें पता है कि सामने वाले जो विक्टिम है उनके अकाउंट में कितनी फंड है या कितने पोजीशंस है।
हाँ। हाँ।
जैसे हम रिटायर्ड सर का देख लेंगे तो डेढ़ करोड़ था, तो उन्होंने पता किया कि डेढ़ करोड़ की बैलेंस है तो हमें इतना मार्जिन या इतना यूटिलाइज करने मिलेगा।
हम्म हम्म
इनके केस में छत्तीस लाख के शेयर्स ऑलरेडी बिक गए।
हम्म
अब मैं तो इनको थोड़ा नसीब वाला मानता हूँ क्योंकि इनकी अलर्टनेस थी, ये भी पासवर्ड रीसेट कर रहे थे, वरना डेढ़ दस लाख के बदले कम से कम बीस पच्चीस लाख रुपए का लॉस करने की पूरी तैयारी करके आए थे हैकर्स।
हम्म
ये तो ये पासवर्ड बीच में रीसेट कर रहे थे, क्योंकि आपने नोटिस किया दो बज के पाँच मिनट में इन्होंने पासवर्ड रीसेट किया, उसके बावजूद भी इनके फिर से पासवर्ड रीसेट हो रहे थे। मतलब हैकर्स की इतनी तैयारी थी कि पासवर्ड रीसेट करने के दो तरीके होंगे, या ओटीपी जो एसएमएस पे आएगा फ़ोन के ऊपर या ईमेल के ऊपर। तो दोनों में से एक तो कॉम्प्रोमाइज़ करके रखा था, तो ये पासवर्ड रीसेट कर रहे थे फ़ोन के ऊपर और हैकर रीसेट कर रहा होगा ईमेल के ऊपर। ये तभी पॉसिबल हुआ होगा जब इन्होंने पहले इनका Demat अकाउंट कहीं से भी उनकी इन्फॉर्मेशन मिली होगी, इतने शेयर्स हैं, हमें इनका पीछे का मेल अकाउंट ये है, या तो Demat अकाउंट कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है।
हम्म लेकिन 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 सचिन वही है कि जब ये तो खुद समझदार है, आईटी प्रोफेशनल है, इन्होंने कहीं कोई ऐसी ऐसा काम ही नहीं किया जिससे कि थोड़ा भी डाउट हो कि ऐसा हो सकता है।
हाँ
तो आप दोनों को लगता है कि कोई क्या क्या चीज़ से हो सकता है, मतलब क्या ऐसा क्या हो जिससे हैक हो?
सर देखो, अगर इन्होंने किसी लिंक के ऊपर टिक नहीं किया ना इन्होंने कोई ओटीपी दी है, ठीक है, तो ये है कि हो सकता है सर कि ब्रोकर के वहाँ से जैसे एप्लीकेशंस बने तो एप्लीकेशन कितने सिक्योर है कि एप्लीकेशन के जब हम लोग पासवर्ड रीसेट लिंक मारते हैं, जैसे हम लोग ने यूज़र नेम डाल दिया, फॉरगेट पासवर्ड पे टिक किया, रीसेट लिंक कहीं जाती है, तो रीसेट लिंक जहाँ पे जाती है तो हैकर उसको man in the middle attack करके जो रीसेट लिंक जा रही है उसको मैनिपुलेट करके इनके पास ना पहुँच के हैकर के खुद के पास जा सकती है।
हम्म क्या ब्रोकर के यहाँ से ली, लीक हुआ हो? हाँ। हाँ। हम्म आ, मतलब जो जो ब्रोकर से जो ईमेल आ रही है वो हैकर्स के पास जा रही है, न कि आपके पास में।
वो एक तरीका हो सकता है इसको हम लोग, हाँ मतलब हाँ अरे
और आई थिंक जो हमारे तीसरे व्यक्ति हैं हमारे साथ जो पीड़ित हैं इस मामले में, आ, वो खुद एक प्राइवेट एम्प्लॉई हैं और I think आपके भी ऑनलाइन जो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स हैं, आप दोनों के अकाउंट एक ही जगह है, राइट?
जी।
तो आ, आपके साथ क्या हुआ जरा बताइए, और आप कब, कब कितनी उम्र आपकी, कब से आप मार्केट में हैं?
सर मेरी उम्र 36 इयर्स है। पहले तो मैं first of all thank you करूंगा Zee Business का और अनिल जी, आपने हमें इतना इम्पोर्टेंट चीज़ आपने उठाई यहाँ पे।
Thank you.
सर देखिए, हम लोग अपनी सैलरी का बहुत छोटा छोटा पार्ट सेव करके ये शेयर्स खरीदते हैं। हम लोग डे टू डे ये ट्रेडिंग नहीं करते हैं।
जी जी
पिछले चार पाँच साल छः साल से हमने ये शेयर्स को जो इकट्ठे किए हैं, वो हैकर ने दो मिनट में हमारे प्लेटफॉर्म को यूज़ किया और उसने पूरा पूरी इक्विटीज़ बेच दी।
जी, My God.
और ये सारे स्क्रिप्ट्स वो बेचे हैं जो कि ऐसे रेट्स पे हमने बाय किए थे, which is very, मतलब मुझे नहीं लगता उसका लॉस इजीली है बताना आज की तारीख में। अब मैं बताता हूँ इस हैकर ने क्या किया कि ग्यारह बज के सात मिनट पे मेरे को मेरे ब्रोकर से नोटिफिकेशन आना स्टार्ट होता है कि आपके शेयर्स सेल हो रहे हैं।
हम्म, अच्छा,
मैं नोटिफिकेशन जो कि मैंने किए नहीं, मैंने तुरंत लॉगिन करने की कोशिश करी, मैं लॉगिन वापस नहीं कर पाया, तो मैंने पासवर्ड रीसेट किया because I thought कि मे बी मेरा पासवर्ड एक्सपायर कुछ भी हुआ कि मैं लॉगिन नहीं कर पा रहा हूँ।
हम्म, okay,
मैंने ग्यारह बज के चौदह मिनट पे लॉगिन किया, लॉगिन रीसेट करके देखा तो मेरे शेयर सब बिक चुके हैं।
राइट, हम्म,
तो मैंने इमीडिएटली दो मिनट में उनको कॉल किया अपनी ब्रोकर को कि भाई ये उसमें मेरे को उनको कॉल करके सत्ताईस मिनट लगे।
हाँ, सत्ताईस मिनट ब्रोकर को,
मैंने सत्ताईस मिनट मेरे को लगे समझाने में उनको, ब्रोकर को, कि ये मैं नहीं कर रहा हूँ। इवन कॉल के दौरान मैं उनको बोल रहा हूँ ये ट्रेड मेरे हो रहे हैं, इसको आप इसमें ये मैं नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पे तो मैं फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बताऊंगा कि ब्रोकर को यहाँ पे स्टॉप करना चाहिए था।
my God, एब्सोल्युटली। तो आपके दोनों के केस में ये क्लियर कट केस है कि ब्रोकर को तुरंत ब्लॉक करना चाहिए।
और
मेरे केस में 40 मिनट,
चालीस मिनट
दो से दो चालीस,
और आ, कौन है आपके ब्रोकर?
सर मैं ब्रोकर का नाम,
जी हाँ, ओके, वो आ, वो आपकी मर्जी पर है, लेकिन लीडिंग आपके online broker,
online brokerage.
he is one of the biggest broker in India now.
one of the one of the biggest broker. आप सोच लीजिए जिस ब्रोकर को आप लीडिंग ऑनलाइन सबसे बड़ा ब्रोकर मानते हैं उसके, ये तो ऐसा हो गया कि फा, आप फायर ब्रिगेड पे फ़ोन करें कि आग लगी है और फायर ब्रिगेड ये पूछे कि कहाँ लगी है, किसने लगाई है, कितनी बड़ी लगी है, आ, कब से चल रही है, मतलब उस प्रोसेस में ही आपका पूरा टाइम पास कर ले और बजाय फायर ब्रिगेड भेज, भेजने के, राइट?
और हमें ऐसा भी दिखाया गया है कि आप आग आपने ही लगाई है, इसके आगे।
अच्छा अच्छा, आप
Even हमने ये केस को एनएससी में भी प्रेजेंट किया कि हम लोगों के साथ ये हमने कंप्लेन लॉन्च करी, उस पर भी उनके उनके रिप्रेजेंटेटिव का बोलना था हम दो lakh account per day open करते हैं, ये आपके साथ ही क्यों हुआ?
हाँ,
हमने सर ये आपको देखना है कि हमारे यहाँ से कहाँ से, वो आपके साथ ही हुआ है।
तो क्या तो वो क्या चाहते हैं सबके साथ हो? गजब है, ये क्या जवाब है?
और दूसरा मैं उनके उनसे वो बोल रहे कि आपने ऑप्शन, उन्होंने एक दो टेक्निकल ऑप्शन है जो कि मैं उन कॉल के दौरान उन्होंने बोला कि आपको ये यूज़ करने चाहिए थे, तो मैंने बोला जब मैं आपके कस्टमर केयर के साथ हूँ, वो उसको सजेशन देना था मेरे को कि आप ये ऑप्शन यूज़ कीजिए, because we are not very expert in that.
हम्म हम्म, correct, Absolutely. आप ब्रोकर थोड़ी है, आप तो कस्टमर हैं, अगर आप में इतनी समझ होती तो आप ही इंडिया का नंबर वन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म खोलकर बैठ जाते।
वही तो उस दौरान उसने मेरे मेरे अकाउंट से सारे शेयर्स बेचे, मेरे जो जितने भी प्रीमियम शेयर्स थे, और उसने जो ऑप्शन बाय किया वो ऐसे रेट पे बाय किया which is ITC 192.5 July expiry, which is not at all possible for trade.
तो हम्म हम्म कपुटो तीन सौ रुपये पे चल रहा है, एक सौ बानवे का आप out of the money option जाकर ट्रेड कर रहे हैं, यानी कि आपको लॉस देना है, सामने वाले खरीदने वाला आप हैं, बेचने वाला कोई और है, नेचुरली आपके अकाउंट में लॉस है।
जी हंड्रेड परसेंट। और उसने पूरा 106 लॉट उसने मेरे अकाउंट से बाय किए आईटीसी के, तो और उसने जिसमें से
माय एक सौ छः लोट आईटीसी के, my God, बत्तीस सौ शेयरों की लोट साइज है उसकी, माय गॉड, ओके। तो ये पूरा का पूरा लॉस आपके अकाउंट में उन्होंने।
मेरा एक सवाल
वो पूरा अकाउंट मेरे अकाउंट में लॉस दिया उन्होंने।
दीपिका जी कुछ कहना चाहती है?
हाँ जी, मैं यही पॉइंट आउट करना चाहती थी जब हम आपसे पूछ कर रहे थे कितनी टाइम रीसेट हुए थे पासवर्ड्स?
जी
सो, मेरे केस में आ, मैंने देखा तो total six to seven times in that whole day password reset हुआ है।
ji, एंड आपके केस में?
मेरे केस में भी तीन बार, एक तीन से चार बार उन्होंने चेंज किया है, जिसमें से मेरे को ऑटो में मेल भी नहीं आया इवन उन्होंने फिर उनका ज़ेरोधा का बोलना है
कोई बात नहीं, अब तो निकल गया आपके मुंह से, ठीक है, कोई कोई फर्क नहीं पड़ता और कोई डरने की बात भी नहीं है, है तो है, उसमें क्या है। हाँ सीधी कहानी और सच है ना, आपने थोड़ी गलत किया, गलत आपके साथ हुआ, आपको कोई डरने की जरूरत नहीं है, निश्चिंत
ये आपकी एक कहानी है। जी।
इसमें
रहिए। आप Zee Business के जी मीडिया के प्लेटफॉर्म पर बैठे हैं, बिल्कुल निश्चिंत रहिए, और आपको न्याय मिले, आपका केस सोल्व हो, उसकी जिम्मेदारी हमारी भी है और हम उसके लिए पूरी कोशिश करेंगे।
Thank you.
बिल्कुल आप निश्चिंत होकर अपनी बात रखिए।
नहीं, thank you. इसमें यही है कि हम लोगों का ये भी बोलना है साथ में कि भाई जब जब ये पासवर्ड रीसेट हुआ, अगर किसी ने ईमेल के थ्रू भी किया तो क्या उसका नोटिफिकेशन मोबाइल पे आना नहीं बनता है?
जी जी, बनता है ज़रूर,
बिल्कुल
अगर आज हम छोटा सा छोटा ट्रांजैक्शन करते हैं तो उसका एक ट्रांजैक्शन इन द सेंस हम पासवर्ड रीसेट भी करते हैं उसका मोबाइल में
एब्सोल्युटली करेक्ट
आ
आता है,
करेक्ट।
जाता है।
इसका कोई पासवर्ड नहीं आया हम लोगों के मोबाइल पे।
अब आइए, हमारे साथ हैं मेरे सहयोगी आशीष चतुर्वेदी, और आशीष आपको ये बताने जा रहे हैं, इस पूरे मामले को वो बहुत बारीकी से गहराई से ट्रैक कर रहे हैं। आशीष बताइए, इस मामले में क्या कुछ एक्शन हुआ है, क्या स्टेटस है और आगे क्या होने की तैयारी है?
सर, एक एक जो केस है सबको हमने पर्सनली ट्रैक किया और सब पर जो है हम नज़र रख रहे हैं। जांच एजेंसियों के साथ एक्सचेंजेस पर भी इस पर सीधे तौर पर बात हो रही है। सभी केसेस का अपडेट आपके सामने रख देता हूं। सबसे पहले अगर आप देखें तो जो सरकारी कर्मचारी हैं, केस को ऐसे रेफर कर रहा हूं, वहां पर अगर आप देखें तो ब्रोकर की तरफ से जो प्रोएक्टिव स्टेप्स लिए थे वो काफ़ी हद तक काम आए और जो पुलिस है इन्होंने जो एनएससी को लेटर लिखा, इसके बाद जो पे आउट है वो ब्लॉक हो गया। अच्छा, इस केस में मैं आपको बता दूं कि जो स्टॉक, कचरा स्टॉक जिसका जिक्र किया जा रहा है, जो इनके अकाउंट में खरीदा गया है, वो दरअसल बेचा है प्रमोटर ने। कनानी इंडस्ट्रीज के जो प्रमोटर हैं उन्होंने ये स्टॉक बेचा है। इसका सेटलमेंट अभी तक रुका हुआ है और इनफैक्ट कनानी इंडस्ट्रीज के जो प्रमोटर हैं, जिनका नाम मैं ले रहा हूं हर्षल प्रेम जी कनानी, इनके तरफ से जो है पे आउट रुका हुआ है और वो एक्सचेंज को गुहार लगा रहे हैं कि उन्हें बिजनेस पर्पसेस के लिए पैसे की ज़रूरत है, आप तुरंत इनका जो पे आउट है वो रिलीज कर दीजिए। फिलहाल एक बढ़िया अपडेट ये भी है कि इनके मामले में दो से तीन लोगों की जो गिरफ्तारी है वो मुझे पुलिस सूत्रों के द्वारा पता चली है कि गिरफ्तारी भी हो चुकी है, तो केस पूरी तरीके से ऑन ट्रैक है और हो सकता है कि जल्दी इसका निष्कर्ष भी आपको नजर आता हुआ नजर आए। सर जो दूसरा केस है वो भी आपके सामने रखता हूं कि जो प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हैं, यहाँ पर मैंने देखा है कि पुलिस की तरफ से जो जांच एजेंसी है यहाँ पर एक केस को अभी काफ़ी शुरुआती दौर में है, समझ रहे हैं अभी तक हैकिंग पूरी तरीके से, क्योंकि जो साइबर टीम है इनका प्राथमिक काम ये होता है कि इन्हें हैकिंग का जो अटेम्प्ट है ये सिद्ध करना पड़ता है, इसके बिना कहानी अधूरी हो जाती है। लेकिन अच्छी बात यह है कि इनकी तरफ से भी जो पे आउट है वो रोक दिए गए हैं, एक्सचेंजेस को पूरी तरीके से जानकारी है और एक्सचेंजेस भी जल्द जो काउंटर पार्टी है, क्योंकि ऑप्शंस के ट्रेड हुए हैं और ये दोनों ही खातों में सिमिलर अपडेट है कि दोनों खातों में जो ऑप्शंस के ट्रेड हुए हैं इनकी काउंटर पार्टी कौन है, इसकी जो डिटेल्स है वो एनएसई यानी जो एक्सचेंज है वो साइबर सेल को देगा, पुलिस को देगा। इसके बाद इनके केवाईसी बाहर निकले जाएंगे और फिर हो सकता है कि आगे जाकर इन दोनों मामलों में आपको गिरफ्तारियां भी नजर आएं।
और आशीष, जो कुछ पुलिस सोर्सेज से पता चला है, क्या इस तरह के 30-40 से ज़्यादा मामले आ चुके हैं उनके पास?
तीस चालीस का जो जिक्र कर रहे हो सिर्फ और सिर्फ मुंबई में सर।
My God.
और एक और ख़ास बात मैं बताऊंगा, क्योंकि इस जो पूरा कांड है इसको मैं बहुत क्लोजली ट्रैक कर रहा हूं। अभी जो हमारे पास केसेस हैं इनमें क्या हुआ कि आपने होल्डिंग्स बेच दी और इसके बदले आपने आउट ऑफ द ऑप्शन जो मनी ऑप्शन है उन्हें ट्रेड किया है या फिर कचरा स्टॉक खरीद लिए गए हैं। एक दो केसेस ऐसे भी मेरे रडार पर आए हैं सर जहां पर सीधे के सीधे स्टॉक बेच दिए और अकाउंट का जो नेट बैंकिंग अकाउंट है वो बदल कर, फ़ोन नंबर बदल कर पूरा का पूरा पैसा साफ कर लिया गया।
अच्छा, बैंक अकाउंट से भी?
बैंक अकाउंट भी हो रहा है सर।
My God, गजब। अच्छा, अब इसमें एक चीज़ और बताएं, जो यहाँ दो अकाउंट हैं जिनमें आ, दो लोग ऐसे हैं जिनके अकाउंट में एक शेयर आया है, आपकी होल्डिंग बेचने के बाद जो शेयर उनके अकाउंट में आया वो है कनानी इंडस्ट्रीज, राइट सर? आपके अकाउंट में भी कनानी इंडस्ट्रीज आया, आप में से भी किसी के आया। अच्छा, आपके ऑप्शंस क्या है? कुछ केसेस हमारे पास ऐसा है जिनके अकाउंट में कनानी इंडस्ट्रीज आया। अब जरा इस कंपनी की कहानी भी सुन लीजिए। ये इसलिए सुनाना जरूरी ताकि एक नेक्सस क्या है क्या ये पता लगाना पुलिस का और एक्सचेंजेस का और सेबी का काम है कि क्यों एक ही कंपनी के शेयर खरीदे जा रहे हैं अब उनके अकाउंट के शेयर बेचने के बाद। तो आशीष जरा बताइए इस कंपनी के बारे में डिटेल्स और क्या वाकई में इस कंपनी के ही शेयर लगातार बेचे जा रहे हैं?
बिल्कुल सर, इसी कंपनी के, और इनफैक्ट दो जो पीड़ित ऐसे हैं जो मेरे साथ में कांटेक्ट में हैं, एक अपनी सुरक्षा की चिंता के चलते हमारे साथ शो पर नहीं आए, लेकिन जानकारी उन्होंने पूरी दे दी। दरअसल जो प्रमोटर ने शेयरों की बिकवाली की, अब इस शेयर का ट्रेंड भी अगर आप देखें तो बहुत इंटरेस्टिंग है। पेनी स्टॉक है, आठ दस रुपए के आसपास ट्रेड किया करता था, जो एक तरफा तेजी के बाद बढ़कर बयालीस हो गया।
आपको तारीख बताता हूँ, 20 मई को 42 का इस स्टॉक ने पीक बनाया और लगातार अगर आप देखें तो प्रमोटर जो है, जिनका नाम मैंने लिया कि हर्षिल कनानी साहब जो हैं, ये लगातार बेचते जा रहे हैं। 2 मई को बत्तीस रुपये का भाव था, यहाँ से देखें फिर 42 की जो है पीक टच की, लेकिन शेयरों की बिकवाली का क्रम अगर आप देखें तो लगातार प्रमोटर की तरफ से जो सप्लाई है वो होती नजर आ रही है। 30 जून को करीब आठ लाख सत्तर हजार शेयर जो है वो बेचे गए। 8 जून को, जिसमें जो दो पीड़ित हैं हमारे सामने, इनमें से एक हैं, इनके जो अकाउंट से खरीदे गए उन्हीं की तारीख में बताऊं 26 लाख शेयरों का जो सौदा हुआ था, यहाँ पर ये सौदा पूरी तरीके से रुका हुआ है क्योंकि खरीदने वाले कह रहे हैं कि हमने ये शेयर बिल्कुल भी नहीं खरीदा है, हैकर ने खरीदा है और प्रमोटर की तरफ से ये 26 लाख शेयरों की जो बिकवाली हुई है, ये बिकवाली अगर आप देखें तो 6 जून को भी हुई, 20 मई, 18 मई, 9 मई लगातार प्रमोटर जो है बिकवाली करते जा रहे हैं। इनकी हिस्सेदारी अगर आप देखें तो करीब तिरसठ परसेंट, चौंसठ परसेंट थी, जो 10 परसेंट से घटा दिए तिरपन परसेंट के आसपास आ गई है। लगातार ये बिकवाली कर रहे हैं और जो 8 जून को इनका जो सौदा हुआ है, इसमें सभी जो दोनों जो पीड़ित हैं उनसे मेरी बात भी हुई है उनसे, तो उन्होंने कहा कि ये स्टॉक उन्होंने नहीं खरीदा, हैकर ने खरीदा और इसका सेटलमेंट भी देखें तो फिलहाल रुका हुआ है।
सोचिए, एक तिमाही में प्रमोटर्स की स्टेक 10% कम हो जाती है और ये 30 जून, 8 जून, 6 जून, 20 जून, 18 जून और 9 जून, इन अलग अलग डेट में जो भी ट्रेड हुए हैं इन ट्रेड्स की भी जांच होनी चाहिए। सारे प्रमोट, आप सोचिए कौन सा ऐसा प्रमोटर है जो अपनी कंपनी का शेयर रोज बेचने को तैयार है, और ऐसे लोग और खरीदने वाले वो लोग हैं जो जानते भी नहीं। सर कभी पहले नाम सुना था कनानी इंडस्ट्रीज का?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
तो आपके पास जब शेयर आ गया तो आपने सोचा ये गिफ्ट आया, इसका क्या करूं, पता लगाने की कोशिश की?
नहीं नहीं, मुझे क्या हो गया, ये मेरे सेल हो गया और मुझे कुछ आए भी, ऐसा ही मुझे लगा।
हाँ हाँ
हाँ
लेकिन बाद में जब नाम सुना तो मेरे को पता चला ये क्या, कुछ फ़ायदा नहीं
हाँ,
गड़बड़ है।
है, लॉस है।
माय गॉड। तो ये है आ, अब अगर हो सकता है इन सारे ट्रांजैक्शन की जांच करें तो हो सकता है इसमें जिन जिन बायर्स के पास ये शेयर गए हैं, जो प्रमोटर्स ने बेचे हैं, तो हो सकता है हो सकता है हम अंदाज से बता रहे हैं, हमारे पास सारी इंफॉर्मेशन है, कुछ केस में है, हो सकता है ये सारे के सारे बायर्स इसी तरह की ठगी के शिकार हो। तो सीधा सीधा पुलिस के लिए, एक्सचेंजेस के लिए और सेबी के लिए यह मामला बनता है कि जो ये सारे शेयर बिके हैं, कम से कम इस कंपनी का तो समझ में आ रहा है, जो शेयर बिके उन शेयरों के खरीदारों के अकाउंट के साथ जांच की जाए और देखा जाए कि क्या उनके साथ धोखाधड़ी हुई है, पहली बात। दूसरी बात, जिन लोगों के अकाउंट में आउट ऑफ द मनी के ऐसे ऑप्शंस ट्रेड करके सेम डे लॉस दिया जा रहा है, यानी कि आप आइडिया का ट्रेड कर लें डेढ़ रुपए में बेचे, पाँच पैसे में खरीदें, साफ नजर आता है कि एक अकाउंट में लॉस और दूसरे अकाउंट में प्रॉफिट करने की तैयारी है। इस तरह के ट्रेड्स की जांच तुरंत प्रभाव से एनएसई को और सेबी को करने की जरूरत है, ताकि जिन अकाउंट में आउट ऑफ द मनी के प्रॉफिट या लॉस अनएक्सपेक्टेड अचानक से हो रहे हैं, आप तो sir rose out of the money option वगैरह ट्रेड भी नहीं करते, आप तो इन्वेस्टर हैं, अचानक से आपके अकाउंट में एक दिन सारे ट्रेड हो जाते हैं और लॉस आ जाता है, ये एबनॉर्मल है, राइट।
नहीं नहीं, बराबर, एग्जैक्टली।
और आजकल तो इतने सॉफ्टवेयर हैं, इतना सब कुछ है टेक्नोलॉजी कि पता लगाया जा सकता है, तो ये करने की ज़रूरत है। अब इस पूरे मामले में हम जो चाहते हैं, हम क्या चाहते हैं कि जो कुछ इन तीन लोगों के साथ हुआ है या जो कुछ 40-50 लोगों के साथ हुआ वो किसी और के साथ ना हो, और इसीलिए हम कुछ मांगे इस वक्त रखने जा रहे हैं क्या होना चाहिए। दो चीज़ है, एक तो ये कि फ्रॉड होने के पहले फ्रॉड ना हो इसके लिए क्या करने की ज़रूरत है, ये सबसे बड़ी मांग है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि अगर कोई भी क्लाइंट नए लोकेशन से या नए डिवाइस से लॉगिन करे, जैसा कि गूगल में होता है, राइट, तो
जी जी।
बिल्कुल होता है, अलग अलग है।
आपको तुरंत अलर्ट आता है। तो अगर कोई नए डिवाइस से लॉगिन कर रहा है तो ब्रोकर की जिम्मेदारी है, जो बड़े-बड़े दावे करते हैं कि हम सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ अकाउंट्स रखते हैं, हम टेक्नोलॉजी के मामले में नंबर वन हैं, ये हैं वो हैं, कम से कम आप इतना तो करिए कि अगर कोई नए लोकेशन से नए डिवाइस से लॉगिन हो रहा है तो उनको अलर्ट भेजें। जब गूगल कर सकता तो कोई और क्यों नहीं, करेक्ट सर? पहली चीज़। दूसरी बात, आ, Demat अकाउंट खोलते वक्त ही, चलिए हमारे यहाँ कुछ लोग तो ऐसे हैं जो समझते हैं, लेकिन सारे लोग समझते नहीं। आप 50 पेज का रिस्क डिस्क्लोजर डॉक्यूमेंट साइन करवाते हैं, हर एक पेज पे चार-चार साइन, हाथ दुखने लग जाए। लेकिन क्या कभी ये सोचा है कि जो नए Demat अकाउंट खुल रहे हैं या नए ट्रेडिंग अकाउंट खुल रहे हैं उनको एक cyber security की कोई हल्की फुल्की ट्रेनिंग दी जाए कि आपके अकाउंट को आपको कैसे मेंटेन करना है। ऑनलाइन वीडियो कॉल पे बिना कुछ मिले जुले आजकल अकाउंट खोलने की जो मतलब होड़ मची है ना ब्रोकर्स के बीच में कि बस खोलो अकाउंट, जैसे भी खुले खोलो, किसका खुल रहा है, क्यों खुल रहा है, कैसे खुल रहा है, उसकी कितनी समझ है, इससे किसी का कोई लेना, लेना देना नहीं है। तो ब्रोकर्स की को ये ज़रूरी है कि उनकी cyber security की ट्रेनिंग दी जाए। इसके अलावा नेक्स्ट जो है, ब्रोकर्स और एक्सचेंज की ये, आ, ये उनका ये दायित्व है कि निवेशकों की जागरूकता के लिए अभियान चलाए, लेकिन न सिर्फ अभियान चलाएं बल्कि ये अभियान असरदार होना चाहिए। अब आजकल होता है क्या है, सारे म्यूचुअल फंड्स, ब्रोकर्स, एक्सचेंजेस, उनको अभियान चलाना है कहीं और ऐसी जगह जिसका कोई असर नहीं, जाकर वो क्रिकेट के बीच में ऐड दिखाएंगे जिससे किसी का भला नहीं होने वाला है। जहां जिन इन्वेस्टर्स को बताने की ज़रूरत है, प्लीज़ आप उनके बीच में जाइए, उन्हें समझाइए कि वो कैसे जागरूक हों। क्रिकेट के बीच में ऐड चलाने से किसी का भला नहीं होगा, ना आपका होगा ना इन्वेस्टर्स का होगा। जहां एक्शन होना चाहिए, जिन जिस जगह जाकर आपको ग्राउंड लेवल पर समझाना चाहिए वो समझाएं, तभी जाकर इसकी बात होगी। और इसके अलावा आ, ये सारा जो कुछ है ये नाम के लिए नहीं, काम के लिए ना होना चाहिए। असरदार तरीके से सही प्लेटफॉर्म पर आप ये करें, ये ज़्यादा ज़रूरी है ताकि फ्रॉड ना हो। अब आइए, फ्रॉड होने के पहले की तो ये बात हुई, फ्रॉड होने के बाद क्या?
ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अब जब हो गया तो आप तुरंत क्या करें। सबसे पहली चीज़ तो ये कि ब्रोकर्स और एक्सचेंजेस दोनों को इस तरह के फ्रॉड से निपटने के लिए हॉटलाइन बनानी चाहिए। ये नंबर वो होने चाहिए जो सीधे कोई भी क्लाइंट डायरेक्टली एक्सचेंज को भी कर पाए और ब्रोकर को भी कर पाए। ये नॉर्मल कॉल सेंटर से अलग होना चाहिए। ध्यान से सुनिएगा, नॉर्मल कॉल सेंटर में एक से दूसरी जगह आप घूमते फिरें। आप क्रेडिट कार्ड के केस में, डेबिट कार्ड के केस में देखिए, जैसे आप कहते हैं ब्लॉक, ब्लॉक क्रेडिट कार्ड, आपकी तुरंत कनेक्टिविटी होती है, राइट? उसका एक अलग नंबर है या कनेक्टिविटी फास्ट है, नहीं कि आपको 10 मिनट तक म्यूजिक सुनवा रहे हैं। इसी तरह की आपकी एक हॉटलाइन ब्रोकर और एक्सचेंज के साथ होनी चाहिए। न सिर्फ ब्रोकर बल्कि एक्सचेंज के साथ भी डायरेक्ट क्लाइंट एक्सचेंज को फोन करके बोल सके कि मेरा अकाउंट ब्लॉक करने की जरूरत है, मेरे अकाउंट में फ्रॉड होने के चांसेस दिख रहे हैं। एक्सचेंज भी कर सकता है, ब्लॉक ही तो करना है, अनब्लॉक थोड़ी करना है। तो ये एक्सचेंज भी करे, ब्रोकर भी करे, एक हॉटलाइन बनाए। शिकायत मिलते ही पहला काम तुरंत प्रभाव से ब्लॉक। अब ब्लॉक से अनब्लॉक करने में वक्त लगता है, उसमें कई बार प्रोसेस होता है। एक सिस्टम ऐसा होना चाहिए टेम्परेरी ब्लॉक। जब तक आप किसी की कंप्लेंट सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, तब तक टेम्परेरी ब्लॉक। जैसे हमारे दोनों केसेस के साथ में हुआ, बात कर रहे हैं, इधर ट्रेड हुए जा रहे हैं, लॉस पे लॉस आ रहा है, और दोनों, इन दोनों का ब्रोकर जो एक ही है, सबसे बड़ा टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म देने वाला, वो आधा आधा घंटे तक उनके एम्प्लॉइज बात कर रहे हैं और कोई सोल्यूशन नहीं है। इनको समझाने की कोशिश करेंगे आपने ही सौदे किए, आपके अकाउंट में आपके अलावा कोई नहीं कर सकता। अरे भाई ये कर सकते हैं, ये इतने समझदार होते तो ये भी ब्रोकर बन जाते, इन्वेस्टर और ट्रेडर नहीं होते। सो सबसे पहली चीज़ ये, आपको इस तरह की कंप्लेन आते ही टेम्परेरी ब्लॉक करना ज़रूरी है। उसके बाद अब हो तो गया, इन्होंने कंप्लेन भी कर दी, पैसे कौन देगा और कब देगा? न्याय समय से न मिले वो भी अन्याय है। निवेशकों के फंसे हुए पैसे तुरंत मिले। इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड और ब्रोकर्स की फीस इसीलिए ली जाती कि इस तरह के केस में जहां ये जेन्युइन केस है, इनकी कोई गलती नहीं, इन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया जिसकी वजह से इन्हें लॉस हो, इनको इन्हें तुरंत प्रभाव से पैसे दिए जाने चाहिए और ज़रूरत पड़ने पर ये पैसे इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड में से दिए जाए। भारी भरकम पैसा पड़ा है इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड में इसी दिन के लिए, इसी तरह के मामलों के लिए आप इन्हें दें और उसके बाद कानूनी लड़ाई लड़ें। और कानूनी लड़ाई लड़ने की जिम्मेदारी इनकी नहीं होनी चाहिए। ये नौकरी करेंगे या कानूनी लड़ाई लड़ेंगे, ये कानूनी लड़ाई लगने, लड़ने के लिए एक तरीका होना चाहिए, चाहे वो ब्रोकर्स लड़े चाहे एक्सचेंज लड़े। पुलिस के पास जाने का जो सिस्टम है, एक बार इनकी कंप्लेन होने के बाद हर रोज अगर ये पुलिस स्टेशन के चक्कर काटेंगे तो ना अपना बिजनेस कर पाएंगे ना अपना काम कर पाएंगे। एक्सचेंजेस, ब्रोकर्स और डिपॉजिटरी इस मामले में सक्षम है, समझदार हैं, ज़्यादा ताकतवर हैं, पैसे वाले हैं। उनके पास एक सिस्टम होना चाहिए, एक लीगल सेल होना चाहिए जो इस तरह के मामलों को कानूनी तौर पर और पुलिस के सामने लेकर जाए और इनके बिहाफ पर लड़ें। और अगर आप ऐसा करें तो कोई एहसान नहीं कर रहे हैं, ये आपके कस्टमर्स हैं, ये क्लाइंट हैं। अगर ये Demat अकाउंट खुलवा रहे हैं, ये ट्रेडिंग अकाउंट खुलवा रहे हैं और आपके पास ट्रेड कर रहे हैं, तो आपका ब्रोकिंग हाउस चल रहा है, तो आपका डिपॉजिटरी चल रहा है, तो आपका एक्सचेंज चल रहा है।
और अगर इनके लिए आप लड़ते हैं तो कोई आप इन पर एहसान नहीं करेंगे, इनका हक है। ये हमारी मांग है पूरे सिस्टम से और इस सिस्टम में जुड़े हुए सारे लोगों से। आ, आप दोनों का तो धन्यवाद है ही, आप हमें गाइड कर रहे हैं। आप तीनों का मैं ख़ास तौर से दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपने ऑलरेडी आप इतनी मुश्किल में हैं, आपको नुकसान हुआ है, आपके अकाउंट हैक हुए हैं, आपके पैसे गए हैं, फिर भी हमारी रिक्वेस्ट पर आप आए और सबसे बात की। और देखिए, हम हमारी तरफ से स्टोरी कर सकते थे, लेकिन अगर आप आकर बात नहीं करते तो उस स्टोरी में वो वजन नहीं होता, क्योंकि आपने वो भुगता है। और आज भी, और मेरी रिक्वेस्ट यही थी इन सब लोगों से कि आपके साथ जो हुआ वो हुआ, अब दूसरों के साथ ना हो, दूसरे कैसे सावधान रहें, इसलिए आप बाकी लोगों के लिए के लिए आइए। आप सब चाहते थे कि आपकी आइडेंटिटी मैं ना बताऊं, इसलिए हमने आपकी आइडेंटिटी नहीं बताई है, हमने सिर्फ आपका परिचय दिया कि क्या करते हैं क्या नहीं, ताकि आपको एक आइडिया लगे। लेकिन आपने अपनी तरफ से एक अच्छा नागरिक होने की जिम्मेदारी निभाई है, ये इसके लिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि आपने इतनी तकलीफ़ दी। और सर के तो फैमिली में काफ़ी इश्यूज़ थे, काफ़ी दिक्कतें थी, उसके बावजूद वो आए कि नहीं, मैं चाहता हूँ कि जो मेरे साथ हुआ वो किसी और के साथ ना हो। और हम भी यही चाहते हैं। इस मामले को उठाने के पीछे Zee Business की यही इच्छा है, यही उद्देश्य है, यही मकसद है कि जो कुछ हो रहा है उससे पहले हमें सावधान रहना है और हमारे साथ ना हो, हमारे आसपास ना हो, हमारे मिलने जुलने वाले या किसी भी और के साथ ना हो, इसके लिए हमें सारी सावधानियां रखनी है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि इन्वेस्टर से लेकर ब्रोकर्स, ब्रोकर से लेकर एक्सचेंज तक के लेवल पर ये सारी की सारी, और डिपॉजिटरी के लेवल पर ये सारी अब हमें जो दिक्कतें हैं इनको दूर करने की ज़रूरत है, सिस्टम चुस्त दुरुस्त करने की ज़रूरत है और लोगों को जागरूक करने की ज़रूरत है ताकि इस तरह के फ्रॉड्स और ना हो। अंत में एक ही बात कहना चाहूँगा, हमारी पूरी कोशिश होगी, कोशिश नहीं होगी, मैं आपको पूरा भरोसा दिलाता हूँ कि हम आपका जो कुछ भी हुआ है इस मामले को पूरे तह तक जाकर आपके लिए सही निपटारा हो, इसकी पूरी कोशिश करेंगे। और बाकी लोगों से भी ये कहना चाहता हूँ, अगर आपके साथ भी ऐसा किसी तरह का कोई अन्याय हुआ है, किसी तरह का कोई फ्रॉड हुआ है, किसी तरह की कोई हैकिंग हुई है और आपकी दिक्कतें हैं, तो हम कोशिश करेंगे कि एक बार फिर से आप सबकी दिक्कतों को एक साथ लेकर हम उन्हें सही प्लेटफॉर्म पर पहुंचाने की कोशिश करें, ताकि हिंदुस्तान में कोई भी ऐसा ट्रेडर या इन्वेस्टर ना हो जिन्हें इस तरह के cyber fraud की वजह से अपना नुकसान करना पड़े। मार्केट में पैसा बनना आना जाना एक अलग प्रोसेस है, वो सबको एक्सेप्टेबल है, लेकिन आपके अकाउंट में से इस तरह की चोरी चोरी नहीं, छोटा शब्द है, डाका हो जाए, ये तो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। और इसी तरफ Zee Business की तरफ ये एक छोटी सी पहल थी जो हमने कोशिश की। मैं उम्मीद करता हूँ इस हमारी कोशिश से काफ़ी लोगों में जागरूकता आएगी और लोग कम से कम इस तरह के फ्रॉड का शिकार होंगे। यही हम शुभकामना कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।